नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं NMF News, आपके साथ मैं हूं namrata चौधरी। बांग्लादेश में इस वक्त त्राहिमाम मचा हुआ है। जो तस्वीरें इस वक्त सोशल मीडिया पर, मीडिया पर आपको देखने को मिल रही होंगी, निश्चित तौर पर वो आपको विचलित कर रही होंगी। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि भारत का टूलकिट एक्टिव हो गया है। यहां के कुछ एक ऐसे तबके हैं जो खुशी मना रही हैं और खुशी sheikh haseena के बहाने नरेंद्र मोदी को लेकर है। आप सोशल मीडिया को अगर स्क्रॉल कर रहे हैं तो आपको बहुत सारे हैशटैग्स दिख गए होंगे। नरेंद्र मोदी को तानाशाह बताया जा रहा है, डायरेक्टली नहीं इनडायरेक्टली बताया जा रहा है। और लोग ये तक कह रहे हैं कि sheikh haseena तो गई, अब बारी है नरेंद्र मोदी की। ये मैसेज देने की कोशिश की जा रही है कि अगर sheikh haseena के साथ ऐसा हो सकता है, कल तक तो किसी ने, परसों तक तो किसी ने उम्मीद नहीं की थी, लेकिन 24 घंटे में ऐसे तख्तापलट हो जाएगा किसी ने नहीं सोचा था। और उसके बाद पंकज जी जो तस्वीरें सामने आ रही हैं, पीएमओ में लोग घुस गए हैं, मतलब श्रीलंका वाला दौर याद आ गया, अफगानिस्तान वाला दौर याद आ गया, तो लोग उसे अब भारत से कंपेयर कर रहे हैं। कौन लोग? जो मोदी के विरोधी हैं। मेरे साथ पंकज प्रसून मौजूद हैं। अक्सर हम कई मुद्दों पर चर्चा करते हैं। पंकज जी, क्या इस चश्मे से ये सारी चीज देखना ठीक है? हर जगह इसी टूल किट का एक्टिव हो जाना, हर चीज में हर चीज को मोदी से जोड़कर देख लेना, ये प्रकरण पूरी तरीके से अलग है। लेकिन फिर ऐसा क्यों कहा जा रहा है? अब मैं मतलब फॉर एग्जांपल मैं टूल किट तो नहीं कहूंगी, लेकिन अगर संजय सिंह, अगर मैं उनका एग्जांपल लूं तो उनका भी ट्वीट है, हर तानाशाह का यही हाल होगा, समथिंग कुछ ऐसा ही उनका ट्वीट है।
अ, देखिए namrata, मैं जो बोलूँगा बहुत सारे दर्शकों को ये लगेगा कि ये क्या बचकानी बातें बोल रहा है, लेकिन आप बताइए कि जो चीज़ें पाकिस्तान में हो सकती है, यानी इमरान खान ने कहा ना कि मेरा तख्ता पलट अमेरिका ने करवाया, जो चीज़ नेपाल में हो सकती है, उस प्रचंड दहल उनको हटाया ना, उन्होंने क्या आरोप लगाया कि अमेरिका ने करवाया है। बांग्लादेश में हुआ ना, वहां क्या आरोप लग रहे हैं कि सीआईए ने कराया है। जो चीजें श्रीलंका में हुई ना, उन्होंने कहा ना कि चाइना में कराया है। जो मालदीव में हुआ ना, ये भारत के चारों ओर के देशों की मैं बात कर रहा हूं, जो चीजें भारत के आस पड़ोस के सारे देशों में हो सकती है, वो हम क्यों ऐसा मान के चल रहे हैं कि हम शंकर जी के त्रिशूल पे हैं और कहीं नहीं हो सकती। आज से एक साल पहले अगर कोई ये कहता कि बांग्लादेश में sheikh haseena के खिलाफ सड़कों पर लोग उतरेंगे, उनका तख्ता पलट होगा, तो बांग्लादेश में कोई यकीन करता क्या? बोलेगा कि नहीं।
नहीं।
उसकी इकोनॉमी बहुत तेजी से ग्रो कर रही थी, GDP growth all time high था, इंपोर्ट एक्सपोर्ट बढ़ा था, हैप्पीनेस इंडेक्स उसका बहुत अच्छा था, लोग खुशहाल हो रहे थे। आखिर एक साल में ऐसा क्या हो गया कि वो तानाशाह हो गई?
एक साल पहले तक जब तक इमरान खान का तख्ता पलट नहीं हुआ था, लोग कह रहे थे कि यंगस्टर्स इमरान खान के साथ हैं, इमरान खान के साथ अगर कुछ हो गया तो पूरे पाकिस्तान में आग लग जाएगा। लेकिन फिर अचानक दिखता है कि वहाँ इमरान खान कहते हैं कि सीआईए ने मुझे हटाया है। कितना स्टेबल गवर्नमेंट नेपाल में, नेपाल की कम्युनिस्ट पार्टी क्रांति करके, मतलब सामाजिक आंदोलन करके वो आए थे, लेकिन वो हटे ना। तो आप ऐसा क्यों मानते हैं कि नरेंद्र मोदी नहीं हटाया जा सकता और यहाँ के लोगों को क्यों यकीन है कि भारत में ऐसा कुछ हो नहीं सकता? मैं कहाँ कह रहा हूँ कि उत्तर से लेकर दक्षिण तक, पूरब से लेकर पश्चिम तक हर राज्य के लोग सड़कों पर उतरेंगे, लेकिन कुछ हजार लोग, कुछ लाख लोगों को अगर मोबिलाइज करके अगर आपको दिल्ली में उतार दिया गया तो परिस्थितियाँ कैसी बनेगी और क्या उसकी कोशिश नहीं हुई? मैं उदाहरण बताता हूँ। आखिर ऐसा क्या हुआ कि राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के आने के कुछ वक्त पहले से लोग सड़कों पे रोड ब्लॉक करके बैठ जाते हैं। जब जिस दिन लैंड करते हैं डोनाल्ड ट्रंप, उस दिन दिल्ली में दंगे होते हैं, और जब डोनाल्ड ट्रंप चले जाते हैं तो फिर सब कुछ शांत। आखिर क्या हुआ है उस समय? सरकार वही, लोग यही, दिल्ली की परिस्थिति उस वक्त कैसी थी? आखिर ऐसा क्या होता है कि किसान आते हैं और आपके देश की राजधानी के अंदर घुस जाते हैं ट्रैक्टर लेकर, और लाल किले की प्राचीर जहाँ से प्रधानमंत्री झंडा फहराता है वहाँ पे चढ़ के वो खालिस्तानी झंडा लहरा देते हैं। यकीन होता आपको? क्या एक दिन पहले तक कोई को कहते कि पार्लियामेंट में घुसकर कोई आतंकी फायरिंग कर देगा? आप इस देश के लोग यकीन करते? नहीं करते, जब तक नहीं हुआ। लेकिन कुछ बातें ऐसी है जो यकीन नहीं होती, लेकिन परिस्थितियाँ ऐसी निर्माण होती हैं कि वो हो जाता है। अच्छा बताइए कि आज बांग्लादेश में sheikh हसीना के तख्ता पलट के पीछे कौन-कौन से इंटरनेशनल ताकतें थी? सीआईए का नाम आ रहा है, आईएसआई का नाम आ रहा है, चाइना का नाम आ रहा है, ग्लोबलिस्ट कुछ है जैसे रॉकफेलर फाउंडेशन है, सोरोस, इन्हीं सब का नाम आ रहा है ना। क्या ये सारी ताकतें भारत सरकार के पक्ष में हैं या उनके खिलाफ हैं?
हम्म।
दर्शक बताएँ, क्या जॉर्ज सोरोस ने चुनाव से पहले यह घोषणा नहीं किया था कि हम टू बिलियन डॉलर्स खर्च करेंगे?
हम्म।
अच्छा, क्या यह सच नहीं है कि राहुल गांधी लोकसभा चुनाव के पहले जाते हैं, वो उज्बेकिस्तान में सामंथा पावर नाम की उस लेडी से मिलते हैं जो कि अमेरिका के डिप्लोमेटिक सर्किल में रेजिम चेंज लेडी के रूप में फेमस है। यही सामंथा पावर है ना कि जो ओबामा को जिसने सलाह दिया था लीबिया में तख्ता पलट करने की, और उसके बाद अमेरिकी फौजें गई, लीबिया में तख्ता पलट हुआ, वो सामंथा पावर से ऐसे ही मिल रहे हैं राहुल गांधी। क्या जॉर्ज सोरोस बेवकूफ है जो कह रहा है कि दो, टू बिलियन डॉलर्स खर्च करेंगे? क्या यह सच नहीं है कि सैम पित्रोदा का जो एनजीओ है उसकी जो दोनों डायरेक्टर है, सैम पित्रोदा के अलावा दो और हैं जो मालिक हैं, वो दोनों रॉकफेलर फाउंडेशन से डायरेक्ट जुड़े हुए हैं?
आखिर जो सैम पित्रोदा के एनजीओ को तीन ही जगह से पैसे मिल रहे हैं, ये तो ऑन पेपर है। एक US AID department US aid department जिसके हेड है समंथा पावर, रॉकफेलर फाउंडेशन जिसके हेड ये दोनों डायरेक्टर हैं, जॉर्ज सोरोस, यही सबसे मिल रहा है ना, तो वो पावर है।
हम्म।
अब मैं एक महत्वपूर्ण बात कर रहा हूं, ग्रेटा थंड थंड ग्रेटा थंबर्गर थनबर्ग का नाम बहुत सारे लोगों ने जान रखा।
थन थनबर्ग हाँ।
उनका एक टूलकिट लीक हुआ था सोशल मीडिया पर, जिसे हाँ, जिसमें पूरे प्लान के साथ ये बताया गया था कि हमें इंडिया में क्या क्या कब कब करना है ताकि वहां एक न्यू डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट की स्थापना की जाए।
हम्म। किसान आंदोलन के टाइम पे ना? हम्म।
वो कभी नहीं तख्ता पलट शब्द का इस्तेमाल नहीं करते, वो या तो रेजिम चेंज शब्द का इस्तेमाल करेंगे या मोर डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट।
हम्म।
क्या ये सच नहीं है कि जिस तरह शेख हसीना को सबसे पहले डिक्टेटरशिप किसने कहा न्यूयॉर्क टाइम्स में? क्या उस न्यूयॉर्क टाइम्स ने मोदी को डिवाइडर इन चीफ नहीं कहा? टाइम्स मैगजीन में कवर नहीं हुआ? तो वो सारे टूल किट सक्रिय हैं जो कि शेख हसीना के टाइम में सक्रिय हो या फिर श्रीलंका के टाइम में सक्रिय हो, मालदीव के टाइम में सक्रिय हो या पाकिस्तान ने जो आरोप लगाए। तो क्यों नहीं हो सकता? ये भारत के लोग ऐसा क्यों मानते हैं, क्यों नहीं हो सकता? आखिर यहां भी तो सामाजिक असंतोष पैदा करने की कोशिश की ना, किसान आंदोलन के नाम पे क्यों नहीं हो सकता?
नहीं, लेकिन लेकिन पंकज जी, हमने हमने अफगानिस्तान के केस में देखा कि, या हमने अगर हम पाकिस्तान की बात करें तो सेना का प्रभाव ज्यादा रहा, ये कहा गया कि उनके हाथ में, और अब तो आप देख रहे हैं सेना ने पूरा ओवरलैप कर लिया है bangladesh को भी।
हम्म। नहीं, bangladesh मैं बताता हूं, bangladesh की सेना का सेम वही सेटअप है जो भारत की सेना का है।
हमारे यहाँ पे तो ऐसा नहीं है ना।
वो प्राइम मिनिस्टर के अंदर आते हैं, इंडिपेंडेंट को कभी भी डायरेक्टली इन्वॉल्व नहीं होते। वो कब इन्वॉल्व है? इस बार भी कहा जा रहा है कि आर्मी जो थी डायरेक्ट इन्वॉल्व नहीं थी।
तो ये खबर कहां से आई है कि प्रेशर बनाया गया
सिक्योरिटी नहीं, प्रेशर बनाया गया कब?
और 45 मिनट का टाइम दिया गया?
नहीं, ये तो अंतिम दिन ना, अंतिम दिन
तो ये एकदम, या तो ये फिर bangladesh सरकार का लूप होल है कि उन्हें पता ही नहीं कि सेना उनके अगेंस्ट में है।
नहीं। दो तीन गलतियां हुई हैं शेख हसीना से। देखिए, शेख हसीना का सब कुछ बहुत अच्छा चल रहा था। सबसे पहले वो बहुत बैलेंस बनाकर चल रही थी दुनिया के सारे सुपर पावर्स के बीच में। एक सुपर पावर है अमेरिका। अमेरिका ने इन्हें कहा कि अब हमारी अपनी फौज के लिए आप एयरबेस प्रोवाइड करो।
अच्छा।
यूक्रेन वॉर के पहले शेख हसीना ने कहा कि नहीं, अगर हम आपको यहां पे जगह देते हैं तो चीन हमसे नाराज हो जाएगा, क्योंकि चीन के ठीक बगल में अमेरिका का एक एयरबेस हो जाएगा, तो अमेरिका उससे नाराज हो गया। सीआईए ने उसके बाद एक महीने के अंदर वहां के मीडिया में छापना शुरू कर दिया कि वो तो ये है, डिक्टेटर है।
हम्म।
और आरोप ये लग रहे हैं कि आईएसआई का एक चीफ है, उनकी मुलाकात बेगम खालिदा जिया के बेटे से सऊदी अरब में होती है और अमेरिका उसे फैसिलिटेट करता है।
ये वहाँ की मीडिया में आज है, सब छपा हुआ है। तो जब चूंकि पाकिस्तान का ही वो हिस्सा था, bangladesh आजाद हुआ, लेकिन पाकिस्तानी फौज के सिंपैथाइजर वहां के फौज में आज भी मौजूद है, वो कर्नल रैंक पे है, मेजर रैंक पे हैं, हैं। उनको एक्टिवेट किया गया। वो हमेशा से आवामी लीग के खिलाफ रहे हैं। एक वो एक्टिवेट हुए। दूसरी तरफ अब बताइए चाइना क्यों रहेगा? चाइना चाहता था कि बीआरएस प्रोजेक्ट है चाइना का, वो चाहता था bangladesh में उसे करने दिया जाए। फिर कहा कि नहीं, हमारे यहाँ चूंकि आपके जो टर्म्स कंडीशंस है, आप जिस रेट पे हमें लोन दे रहे हैं वो हमें कबूल नहीं है, हम इंडिपेंडेंट फॉरेन पॉलिसी अपनाते हैं, तो अगर हमने अमेरिका को नहीं दिया है तो आपको भी नहीं देंगे। उसके बाद bangladesh में स्टूडेंट्स का डेलीगेशन चाइना जाता है, उनकी ट्रेनिंग होती है, वो सारे लोग हैं आज इन्वॉल्व इसमें। देखिए भारत भी आज क्या कर रहा है, अमेरिका चाह रहा है कि आप यूक्रेन वाले मसले पे अमेरिका के साथ रहें, भारत कह रहा है नहीं, हम तो रशिया से कच्चा तेल लेंगे जी, हमें सस्ता पड़ रहा है। आपको क्या लगता है अमेरिका को बहुत खुशी हुई है इस बात से? नहीं खुशी हुई है। अमेरिका चाह रहा है कि ईरान के साथ जो हमारे संबंध हैं, क्योंकि अमेरिका और इसराइल एक तरफ, नाटो देश एक तरफ, ईरान और चाइना एक तरफ, अमेरिका की दिली इच्छा है कि भारत जो है वो नाटो देश के साथ यानी इसराइल का साथ दे। भारत कह रहा है कि नहीं, भारत जाके ग्वादर पोर्ट का एग्रीमेंट कर रहा है ईरान के साथ, तो वेस्ट खुश है? नहीं खुश है। वो क्यों खुश होगा भाई कि आप उसके दुश्मनों के साथ रिश्ते रखोगे तो? तो वो क्या करेगा, वो more favourable government, more democratic so called government आए, और इसके लिए वो प्रयास करेगा।
hmm.
क्यों ना करे वो? उसे तो एक ऐसी सरकार चाहिए ना कि जो कि हमारे कहे पर चले। उसे दुनिया में डेमोक्रेसी चाहिए, लेकिन वो डेमोक्रेसी चाहिए जो उसके कहे अनुसार चले। चाइना के साथ आपका रिश्ता ऑलरेडी कैसा है किसी को नहीं, सब, हर किसी को पता है। डोकलाम में क्या हुआ, गलवान में क्या हुआ। आपके, आप चारों तरफ दुश्मनों से घिरते जा रहे हैं। होस्टाइल गवर्नमेंट बोलते हैं, दुश्मन मैं नहीं बोलूंगा, होस्टाइल गवर्नमेंट। आपका दोस्त कौन था यहां? bangladesh दोस्त था, श्रीलंका दोस्त था, मालदीव दोस्त था, तीन ही है ना, क्योंकि चाइना पाकिस्तान तो नहीं है। आपका नेपाल दोस्त था, नेपाल के जो थे, लेकिन केपीएस ओली को बैठा है ना कि जो कि more hostile government towards India थे, वहां समस्या आई थी ना। तो भारत को चारों तरफ से होस्टाइल गवर्नमेंट से घेर रहा है वो, कि पहले आसपास के सारे ऐसे देश में ऐसी सरकारें आ जाए जो कि भारत को फेवर न करती हों। उसके बाद पहला वो तो इंटरनेशनली, उसके बाद वो पंप कर रहा है टूलकिट में। आरोप लगे ना कि खालिस्तानी जो भी लोग थे उनको कहीं से पैसे सप्लाई हो रहे थे, ये सब यूं ही है क्या?
हम्म।
आखिर राहुल गांधी जाते हैं विदेश धरती पे, वो कहते हैं कि किरोसिन छिड़का जा चुका है, बस माचिस मारने की देर है, वो यूं ही कह रहे थे। एक मैं और बताता हूं, एक गंभीर बात बताता हूं। अमेरिका में एक संगठन है, इंडियन यूनियन मुस्लिम काउंसिल।
Indian Union Muslim Council में वैसे लोग हैं, इसका गठन किया गया था ये सीए आंदोलन के बाद से, सीए एनआरसी का जो आंदोलन हुआ, वो भारत में के लोग हैं और उनका पाकिस्तान और अरब के साथ बहुत अच्छा रिश्ता है, क्योंकि कुछ अरब देशों के भी मुस्लिम वहां हैं, पाकिस्तान के मुस्लिम। उन्होंने एक बनाया है काउंसिल जिसका नाम है Indian Union Muslim Council. Indian Union Muslim Council का जो हेड है उसके साथ राहुल गांधी की मुलाकात होती है 2023 में। जाते हैं, मुलाकात करते हैं, किसी को नहीं पता कि उस मुलाकात में क्या बात है। एक सीमा सिरोही हैं जर्नलिस्ट, इकोनॉमिक टाइम्स में वो लिखती हैं। सीमा सिरोही ने इकोनॉमिक टाइम्स में मैं क्लिपिंग दूंगा, अपने आर्टिकल में लिखा कि राहुल गांधी की मुलाकात व्हाइट हाउस में एक बहुत बड़े अधिकारी से हुई।
हम्म।
नाम नहीं लिया उन्होंने, लेकिन सीमा सिरोही का आर्टिकल है, मैं नहीं बोल रहा हूं, इकोनॉमिक टाइम्स में छपी है। वो मिलना कोई बुरी बात नहीं है, मिले ना राहुल गांधी जाके किससे, लेकिन देश के लोगों को पता होना चाहिए कि वो फॉरेन में गए किससे मुलाकात किए। गुप्त क्यों रखा, सीक्रेट क्या है? आज तक दुनिया में किसी को नहीं पता कि जब डोकलाम का विवाद चल रहा था तो चीन दूतावास में राहुल गांधी क्या करने गए थे। आपको पता है क्या? नहीं पता ना।
आपको कैसे पता है?
फोटो है, तस्वीरें हैं, जगह छपी कि गए थे मिलने। अच्छा, कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना के साथ जब सरकार थी, वो जो एग्रीमेंट हुआ था, आज तक भारत में किसी को पता है कि वो एग्रीमेंट क्या हुआ था? सार्वजनिक हुआ? सिर्फ तस्वीरें आई कि पीछे सोनिया गांधी खड़ी हैं, नीचे राहुल गांधी साइन कर रहे हैं, पीछे कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना का हेड खड़ा है, वहां पे एक उसका अधिकारी खड़ा है, दोनों में एक्सचेंज हुआ। था क्या उसमें? I don't know. मैं ये नहीं कह रहा हूं कि ये देशद्रोही हैं, लेकिन जो चीजें गुप्त रखी जाए, जो देश के लोगों से पता नहीं है, तो उस बारे में इन्वेस्टिगेट तो करना चाहिए ना। और वो आदमी विदेशी धरती पे जाके उन टूल किट्स के बीच, और ये छोटे मोटे लोग नहीं है, सामंथा पावर कोई गहरा गहरा नहीं है, वो ओबामा के नजदीक रही है। जो बिडेन उसको राइट हैंड अपना बोलते थे, रेजिम चेंज लेडी, ऐसे ही है वो, जिसने यूक्रेन पूरे वॉर को ऑर्केस्ट्रेट किया हो, वो पूरा उसकी प्रभारी रही। वो डायरेक्टर एक, वहां व्हाइट हाउस में एक टास्क फोर्स है, एट्रोसिटीज अगेंस्ट डेमोक्रेसी, उस टास्क फोर्स का नाम है, उसकी वो हेड है और वो करती है, उससे मुलाकात हुई है। बोल दीजिए कि अच्छा कोई ये बोल दे कि उज्बेकिस्तान में राहुल गांधी की उनसे मुलाकात नहीं हुई।
नहीं, तो अगर अगर ठीक है, नहीं ठीक है, मैंने मान लिया, लेकिन अगर इतनी सारी अगर इतनी सारी चीजें हैं और एक पत्रकार के तौर पर अगर ये सारी चीजें आपको पता है, तो क्या मैं मानूं कि जयशंकर इतने हल्के हैं कि उनको नहीं पता होगा?
कोशिश कर रहे हैं, उनको ही पता है, उनको ही पता है। जयशंकर से पूछा गया जॉर्ज सोरोस के बारे में, तो उन्होंने क्या कहा? वेरी डेंजरस ओल्ड मैन।
हम्म।
जब भारत का विदेश मंत्री कह रहा है वेरी डेंजरस ओल्ड मैन, अच्छा, ये जो मैं बता रहा हूं, ये चीजें भारत सरकार को नहीं पता होती तो ये वो क्लिप कैसे वायरल होता?
करेक्ट।
भारत सरकार भी अपनी ओर से प्रयास कर रही है। मोदी सरकार ने कहा है कि अपने देश में कुछ ऐसी ताकतें हैं जो कि विदेशी ताकतों के साथ मिलकर भारत को डीस्टेबलाइज करने की कोशिश की जा रही है। देखिए उनको, अच्छा, भारत के लोग इसी बात से खुश है ना कि हमारा देश बहुत तेजी से तरक्की कर रहा है, हमारी इकोनॉमी अच्छी है, लोग खुशहाल हो रहे हैं।
हम्म।
साल भर पहले तो यही बांग्लादेश के बारे में भी कहा जा रहा है कि वहां कुछ नहीं होगा, बहुत इतना अच्छा तरक्की कर रहा है, बांग्लादेश के बिजनेसमैन इतना बढ़िया काम कर रहे हैं, उनका टेक्सटाइल एक्सपोर्ट जो है पूरी दुनिया में हो रहा है। इतना स्टेबल कंट्री में तख्तापलट होता है क्या? देखिए, मैं ये नहीं कह रहा हूं भारत में होगा ही, लेकिन प्रयास जारी है। वो क्या करेंगे पता है? वो क्या करेंगे? वो पंजाब के किसानों को उतार देंगे। वो S C S T reservation के नाम पे कास्ट सेंसस की बात चल ही रही है, वो कास्ट डिवाइड कर, करने की कोशिश करेंगे। वो क्या करेंगे? सी ए एन आर सी हो गया, वक्फ बोर्ड वाला। आखिर एक मौलाना ने धमकी दी है ना कि वक्फ बोर्ड में जरा भी छेड़छाड़ की तो हजारों मुसलमान सड़कों पर उतरेंगे। लाखों वो कह रहा था, मैं लाख नहीं मानता हूं, हजार ही उतरा। लेकिन फिर जब वो पहले वो परिस्थिति का निर्माण करते हैं, उसके बाद इंटरनेशनली चारों तरफ आपको सरकार को बदनाम करने की कोशिश शुरू हो जाती है। और उसके बाद तब कि वहां तो तानाशाही थी, इलेक्शन रिग्ड था, वहां का ईवीएम हैक्ड था, चुनाव आयोग बिक गया था और सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई नहीं हुई थी, तो लोगों की अपराइजिंग हो गई।
हाँ, क्योंकि अगर मैं बांग्लादेश के संदर्भ में आपसे सवाल पूछूं तो जिस चीज को लेकर विरोध हो रहा था कि वो उन्नीस सौ बहत्तर में जो आरक्षण को लागू किया गया था वो आप खत्म कर दीजिए, सरकार ने खत्म कर दिया था वो, फिर उसकी कोर्ट ने उसको लागू कर दिया। तो sheikh हसीना के खिलाफ कहां से शुरू हुई है सारा प्रोटेस्ट?
मैं बताता हूं क्या हुआ, क्या हुआ, क्या हुआ, देखिए क्या हुआ। जिस वक्त ये कानून बना था कि वहां स्वतंत्रता सेनानियों को, हाँ नहीं बहत्तर में नहीं बना था, अस्सी में बना था।
बहत्तर।
ये अस्सी में ये बना था कि जो वहां स्वतंत्रता सेनानी है, यानी जिन्होंने बांग्लादेश के आजादी की लड़ाई में, हाँ, मुक्ति संग्राम में हिस्सा लिया है, उनको थर्टी परसेंट रिजर्वेशन देना है।
हम्म मुक्ति संग्राम में।
एट्टी में बना, एट्टी में बना, उस वक्त कुछ नहीं था। उस वक्त क्या हुआ कि फिर क्या हुआ कि मुजीबुर रहमान की हत्या होती है, फिर बोला गया कि हटा दे, दिया जाएगा इसे, कि नहीं है, ठीक है, लोगों को कोई इशू नहीं है। फिर केस चला, वो वो केस बांग्लादेश के सुप्रीम कोर्ट में चला और जो कोई स्वतंत्रता सेनानी थे, मैं एग्जैक्ट उनका नाम नहीं है, उन्होंने एक याचिका दायर की थी। अब उनके केस की सुनवाई होते होते बांग्लादेश के सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि नहीं, ठीक था, जिन्होंने देश के लिए योगदान दिया वो लाएगा। सुप्रीम कोर्ट के फैसले से ये फिर स्टूडेंट का आंदोलन हुआ कि ये तो भाई अन्याय है।
हम्म
फिर उसी सुप्रीम कोर्ट ने विड्रॉ कर लिया।
ठीक।
कहीं नहीं है sheikhhaseena, इसमें कहीं नहीं है, अवामी लीग कहीं नहीं है, वो कोर्ट में सारा मामला है, कोर्ट कर रहा है।
हाँ।
और बांग्लादेश की सरकार ने जिस दिन सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया, सेम डे बोले देर नहीं हो जाए, बोला कि हम विड्रॉ करते हैं, हम सात परसेंट देंगे, अगर आप बोलोगे तो वो भी कम कर देंगे, खत्म कर देंगे।
अब तो कोई डिमांड नहीं है, मान लेना चाहिए। शांत हुआ क्या?
नहीं।
क्यों नहीं हुआ? क्योंकि मकसद ही कुछ और था। मकसद ये नहीं था, वो एक रीजन तलाशा जाता है। अच्छा, सीए एनआरसी अगर रीजन था तो डोनाल्ड ट्रंप के दौरे के दौरान क्यों दंगा होगा? किसानों का अगर एमएसपी रीजन है तो लाल किले पर खालिस्तानी झंडा क्यों लहराया जाएगा? रीजन ढूंढा जाता है इंस्टेंट, उसमें कहां है सर? अब भारत की मैं बात कर रहा हूं, भारत मणिपुर शांत है, कोई दिक्कत नहीं। वहां के हाईकोर्ट ने एक सिर्फ याचिका स्वीकार की है कि मैतेई को एसटी का दर्जा मिलना चाहिए कि नहीं, स्वीकार करके, और उसने फैसला नहीं दिया है, वो सिर्फ भेज दिया है केंद्र के पास कि आप इस पे एक बार गौर करो कि हो सकता है कि नहीं। उसके बदले में क्या होता है, मणिपुर में चर्च और वहां के एनजीओज मिलके वो एक कुकी का फॉर्म, वहां भी स्टूडेंट मूवमेंट के नाम पे कोई, मैं एग्जैक्ट नाम नहीं आ रहा है, वो एक फोरम बनाते हैं, वो प्रोटेस्ट करते हैं, प्रोटेस्ट चल रहा है, भारत सरकार शांत है, इधर भी शांत है। अचानक चुराचांदपुर इलाके में दुकानों को जलाना शुरू करते हैं, मारना शुरू करते हैं। वो यूं ही अचानक नहीं होता कुछ,
सब प्लान है।
सब प्लान, और प्लान ये है कि आरोप ये लगे। अच्छा बताइए, इतने सोफिस्टिकेटेड हथियार यूं ही आ जाते हैं क्या? अच्छा, जो ट्राइबल रह रहा है गांव में, वो ए के फोर्टी सेवन रखे हुए हैं, कहां से आ रहा है वो हथियार?
सही बात।
वो मैं बताता हूं। मणिपुर का जो इलाका है, आप मणिपुर जो देख रही हैं, मिजोरम देख रही हैं और म्यांमार का इलाका है, उसको इंटरनेशनली गोल्डन ट्रायंगल कहा जाता है। दुनिया में सबसे उच्चतम क्वालिटी की अफीम वहां पाई जाती है, ओपियम।
हम्म। हम्म।
और वो ओपियम की खेती वहां होती थी। वो कितने का धंधा होगा पता है? तीन हजार करोड़ का धंधा है वो मणिपुर से। अब हुआ क्या, देखिए रीजन बताया गया हाईकोर्ट के जजमेंट को, लेकिन असली रीजन क्या था कि वहां की सरकार एन बीरेन सिंह ने कहा कि हम अपने यहां ओपियम की खेती नहीं होने देंगे, और उन्होंने ओपियम की खेती नष्ट करनी शुरू कर दी। दुनिया में सबसे बड़ा ओपियम का जो ट्रेडर है, ए, कोई गिबोलो या इस तरह करके नाम है, वो डायरेक्ट लिंक्ड था इनसे, और यहां से ओपियम निकल के वो जाता था म्यांमार, म्यांमार के रास्ते जाता था इंटरनेशनल मार्केट में। अब आप यहां ओपियम ट्रेड खत्म कर देंगे तो वो क्या बोलेंगे कि अफीम हमें उगाने दो, तो कोई मानेगा नहीं। तो भरे बैठे थे वहां पे, रीजन ढूंढा, तत्कालिक कारण ढूंढा मणिपुर हाईकोर्ट के फैसले का। मणिपुर हाईकोर्ट का फैसला था ना, सरकार क्या करे उसमें, रिकमेंडेशन ही भेजा था ना, सरकार नहीं मान रही, ठीक है हम नहीं मानेंगे रिकमेंडेशन, लेकिन उससे पहले सब कुछ हो गया। और टूलकिट क्या होता है मैं बताता हूं। टूलकिट ये होता है कि मणिपुर या नॉर्थ ईस्ट में लगातार आतंकी गतिविधियाँ, सेपरेटिस्ट गुट चलते रहते हैं, लेकिन इस चीज को आउट ऑफ प्रोपोर्शन ब्लो किया गया। राहुल गांधी इटली जाते हैं, वेटिकन सिटी, और वहां कहते हैं कि भारत में ईसाइयों के साथ ये हो रहा है। ये होता है टूलकिट। आखिर आप यूरोपीय देशों में जाके जब चंदा वसूलना होता है तो क्या कहोगे? तो वो ये कहते हैं कि हिंदू नेशनलिस्ट सरकार है जो कि ईसाइयों के खिलाफ अत्याचार करे, इसलिए आप हमें फंड दो। ये तरीका है। और क्रिश्चियनिटी के नाम पे फंड आते हैं। एक और है इस एंगल आप बताइए, भारत में मोदी सरकार के खिलाफ क्यों है विदेश जो पश्चिमी ताकतें, वो ये कि भारत में हर साल हजारों करोड़ रुपए एनजीओ के रास्ते आ रहा था भारत। वो बहुत सारे एनजीओ ऐसे थे ना जो भारत में सामाजिक भलाई का काम कर रहे थे, इन्वर्टेड कॉमा, लेकिन आरोप ये लग रहा था कि सामाजिक भलाई के आड़ में वो पैसों का कहीं और इस्तेमाल कर रहे थे, धर्म परिवर्तन में हो, जो बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स रोकने में। मैं आपको उदाहरण बता सकता हूं, तमिलनाडु में कुडनकुलम न्यूक्लियर पावर प्लांट बन रहा था, रशिया के सहयोग से न्यूक्लियर पावर प्लांट बन रहा था। अब अमेरिका को यह पसंद नहीं कि रशिया के सहयोग से भारत पावर जनरेट कर रहा है, तो उसने क्या किया, एक ग्रीन पीस फाउंडेशन है, अमेरिका की बहुत बड़ी एनजीओ है, वो भारत में काम करने लगे, उस एनजीओ के रास्ते पैसा आने लगा। अब वो एनजीओ अगर अमेरिका का कोई एनजीओ अगर किस तरह का कुछ करेगा ना तो भारत के लोग नहीं मानेंगे। तो के उदय कुमार वहां एक लोकल सामाजिक कार्यकर्ता थे, उनको पकड़ा और ये बताया गया वहां के लोगों को कि अगर ये कुडनकुलम न्यूक्लियर पावर प्लांट बना तो लोग अपंग पैदा होंगे, तो एबॉर्शन हो जाएगा बहुत जल्दी, तो ये बनेगा तो वहां के लोगों के इन्वायरमेंट के लिए खतरा हो।
हम्म।
और मनमोहन सिंह की सरकार थी, मनमोहन सिंह को घुटने पे लाया nuclear Kudankulam nuclear power plant जो रशिया के सहयोग से बना था, वो मतलब काम बंद हो गया, मकसद सद गया ना। वो मोदी सरकार आई, एनजीओ ग्रीन पीस फाउंडेशन को बंद किया, बहुत एक लाइन का सिर्फ नियम निकाला, बोला कि आप आओ, पैसे लो कोई बात नहीं, लेकिन जो भी आप पैसे लोगे आपको State Bank of India New Delhi branch में जमा करना होगा ताकि हमारे पास रिकॉर्ड रहे कितने आ रहे हैं। एफ एफ आर सी ए कानून के तहत आपको हर साल सिर्फ ऑडिट करना होगा, हिसाब किताब देना होगा, आप कहां खर्च करो ना, बस सिर्फ बता दो कि कहां किया। इतने में ही पता चला कि 2000 एनजीओ के फंड बंद हो गए।
हम्म।
क्यों भाई, क्यों बंद हो गए, क्या कर रहे थे वो? आखिर खाता खुलवा रहे, बता तो दिया कि एसबीआई में खाता खुलवा, समस्या कहां है? और आपको क्या लगता है वो 2000 एनजीओज और उनसे जुड़े हुए जो लोग होंगे वो अभी क्या कर रहे होंगे, जिनके पेट पे लात पड़ा है? वो कुछ तो कर रहे होंगे ना। वो भ्रम फैला रहे हैं, वो ग्रेटा थंडरबर्ग से जुड़े हुए हैं, वो एमनेस्टी इंटरनेशनल से जुड़े हैं, वो ग्रीन पीस फाउंडेशन से जुड़े हैं, बहुत सारे ऐसे हैं।
हम्म।
बहुत सालाना बीस हज़ार करोड़ आंकड़े हैं, बीस हज़ार करोड़ रुपए आते थे। वो यहाँ आके किस चीज़ में कन्वर्ट होते होते थे, कहाँ लगते थे? अच्छा सरकार ने एक ही कहा ना कि आप जो भी पैसे लाते हो ना, आपको थर्टी परसेंट एडमिनिस्ट्रेटिव खर्चा करना होगा। एडमिनिस्ट्रेटिव खर्चा का मतलब जानते हैं क्या होता है? एनजीओ में सैलरी वगैरह सिर्फ़ थर्टी परसेंट ही खर्चा कर सकते हैं, बाकी आपको जो जिस काम के लिए मंगा है उसमें करना होगा। अगर मैं गरीबों को खाना खिलाता हूं, मेरे पास एक सौ रुपए हैं, सरकार ने कहा कि तीस रुपए आप सैलरी वगैरह रख लो, लेकिन बाकी सत्तर रुपए का खाना खिला दो। तो बोले हैं ये कैसे होगा,
हम्म।
दिक्कत क्या है? तो आपने एनजीओ पे हमला बोला, उनके पेट पे लात मारा, एफआरसीएस से उनकी कमाई बंद कर दी। आप अमेरिका की सुन नहीं रहे हो, रशिया से कच्चा तेल खरीद रहे हो, आप अमेरिका नाटो देशों की सुन नहीं रहे हो, आप ईरान के साथ संबंध रखे हुए हो उनके न कहने के बावजूद। चाइना के साथ पहले वो चाइना के साथ आप डोकलाम कर देते हो, गलवान कर देते हो, बढ़ने नहीं दे रहे हो। आप पता चलता कि वहां इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप कर रहे हो। आप पाकिस्तान को बर्बाद कर दिए हो, बेचारे को जो मनसो अज्ञात बंदूकधारी जाता है उनको ठोक देता है कहीं ना कहीं। वो कहाँ कश्मीर में घुसते थे, अब सुनते हैं कि वो अपने ही देश में निपट रहे हैं। तो वो सब मिलके क्या कर रहे होंगे?
ठीक ठीक है। तो बांग्लादेश के हालात हो गए या श्रीलंका के हालात, अफगानिस्तान और बहुत सारे देशों का आपने जिक्र किया। बल्कि शुरुआत में मैं भी ये चीज सोच रही थी कि इतना इजी नहीं होगा, लेकिन हाँ अब सोच विचार किया जा सकता है।
नहीं, आसान नहीं है।
ये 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 सोचना भी इतना इजी नहीं है कि कुछ नहीं होगा, अगर आप हालातों को देखें जैसे कि आपने बताया,
मैं ये कह रहा हूं हालात पैदा किए थे, दो महीने के अंदर कुछ भी हो सकता है। आज आप ऐसे देख रहे हैं, कल दो महीने के बाद हो सकता है आप ही में से बहुत सारे लोग बोले कि एकदम करेक्ट बोल रहा है, तानाशाह है, सही बात, चुनाव यहां रिग्ड है, वो जाति के साथ बहुत अन्याय हो रहा है, देखिए तो एस सी एस टी में ऐसे कैसे हो जाएगा। ये हालात महीने दो महीने के अंदर पैदा हो जाएंगे, चौबीस घंटे के अंदर ट्विटर भर जाएगा आपका।
क्योंकि ट्विटर पर अलग से टूलकिट काम करता है।
बहुत, अरे पैसे की कमी थोड़ी ना है।
हम्म। नहीं ठीक है। तो अब ये कुल मिलाकर ये चर्चा देखिए शुरू हुई थी बांग्लादेश से, फिर मणिपुर का भी जिक्र होते होते पूरा एकदम विस्तार से चर्चा हुई। अब छोड़ देते हैं दर्शकों के ऊपर, बताइए चर्चा आपको कैसी लगी, डिस्कशन कैसा लगा, कमेंट सेक्शन में बताइएगा।
एक एक एंगल और है, बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि मोदी ताकतवर है इसलिए ये नहीं हो सकता।
हाँ।
क्या भारतीय जनता पार्टी के अंदर डिवाइड एंड रूल करने की कोशिश नहीं हुई, एक टूल किट नहीं सक्रिय हुआ कि अमित शाह एक तरफ, नड्डा एक तरफ, योगी दूसरे तरफ, वो कमजोर करने की ही साजिश थी। आपको नहीं पता चलेगा in the back of the mind वो क्या चल रहा है, लेकिन कल को जाके जो कट्टर मोदी समर्थक थे वो एक महीने बाद कहने लगे कि नहीं मोदी अब नहीं कर पा रहा है, अमित शाह पैसे खाने वाले हो गए, नड्डा तो एकदम, और अमित मालवीय को हटा दो, अब योगी जी या गडकरी जी या इन लोग का गुटबंदी हो गया, अब सब कुछ ठीक चलेगा। कैसे बोलते हैं, कहीं ना कहीं कोई प्लांट कर रहा है लोगों के दिमाग में। सावधान रहिए, सतर्क रहिए।
चलिए शुक्रिया, और इस वीडियो को देखने के लिए आपका भी शुक्रिया। जरा बताइए कमेंट सेक्शन में आप इसको लेकर क्या राय रखते हैं।